देखिए बेटा, आज हम न्यूमेरिकल करेंगे। जो हमने मॉलिक्यूलर फार्मूला और एम्पिरिकल फार्मूला पढ़ा था उसके ऊपर न्यूमेरिकल है। कुछ न्यूमेरिकल हमने कल कर लिए थे, कुछ आज पढ़ेंगे। देखो बेटे, एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है, इसको करने का तरीका क्या है सब चीजें बताऊंगा। In an organic compound the mass percentage of C H and O is 40.57, 8.57 and 23.765 respectively. यानी कि परसेंटेज दे रखी है जी। क्या दे रखी है? ये परसेंटेज दे रखी है जी आपको, इतने परसेंट, इतने परसेंट और इतने परसेंट। कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसमें सी एच एन इतने इतने परसेंट है एंड रेस्ट is oxygen, बची हुई क्या ऑक्सीजन है। The molar mass of the compound is 59, what is its molecular formula. इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताना कम। तो सबसे पहला तरीका क्या है इसका करने का, परसेंटेज ऑफ कार्बन कितना 40.57, हाइड्रोजन की परसेंटेज लिख ली, नाइट्रोजन की लिख ली, बाकी बची हुई कितनी है ऑक्सीजन की 100 माइनस सबको ऐड कर दो, तो ऑक्सीजन की कितनी है बेटे 27.25। जो भी आपको परसेंटेज दे रखी थी सारी वे लिख ली थी, ऑक्सीजन की हमने निकाल ली। अब क्या करेंगे जी, और देखो अब एक टेबल बनाओगे जी हम ऐसी, सबसे एक तरफ रखेंगे एलिमेंट सी एच एन ओ, एक तरफ मास परसेंटेज जो दे रखी, फिर एटॉमिक रेशो, जो भी मास परसेंटेज है उसके उसके एटॉमिक नंबर से जो है हम डिवाइड कर देंगे एटॉमिक मास से। किससे? एटॉमिक मास से। भाई कार्बन का मास कितना 12, एच का कितना 1, एन का कितना 14, ओ का कितना 16। इन्हें डिवाइड करने के बाद में ये आ गए जी 3.38, 8.53, 1.69, 1.70। अब आपको सिंपलेस्ट रेशो निकालना है। इसमें आपको क्या करना है, जो भी आपके ये आए हैं चार, इनमें जो सबसे छोटा नंबर है उससे सभी को डिवाइड कर देना। इस वाले में सिंपलेस्ट रेशो में क्या करना, जो भी सबसे छोटा नंबर है उसको सभी से डिवाइड, सभी को उससे क्या कर दो, डिवाइड कर दो। तो सबसे छोटा नंबर कितना 1.69, तो 1.69 से इसे डिवाइड कर देंगे, इसे भी, इसे भी, इसे भी, तो ये कितना होगा 2, ये कितना होगा 5 और ये कितना होगा 1, ये लगभग कितना होगा 1। तो सिंपलेस्ट होल नंबर कितना है 2511। तो एम्पिरिकल फॉर्मूला आता है जी इससे हमारा निकल के। तो एम्पिरिकल फॉर्मूला कितना है बेटे C two H five N O. Empirical mass कितना दे रखा 59, एन की वैल्यू निकाल लो, molecular mass upon empirical mass कितना आया 1 आया। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या बनेगा एन इंटू एम्पिरिकल फॉर्मूला, यानी कि C two H five N O, यानी कि जो एम्पिरिकल फॉर्मूला था वही हमारा बाई चांस क्या आ गया मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आ गया। तो ये टेबल बनानी बेस्ट है बस। इसमें एक तरफ आपने एलिमेंट लिखे, जो परसेंटेज थी वे लिखी, एटॉमिक जो भी परसेंटेज थी उसे उसके मोलर मास से जो है डिवाइड कर दिया। सी का ट्वेल्व था, ट्वेल्व से कर दिया, एच का वन था, एन का चौदह था, ओ का सोलह था, ये आ गया। अब जो सबसे छोटा नंबर है उसे सबको उस नंबर से सभी को डिवाइड कर दिया, जो ये नंबर आया वही सिंपलेस्ट कॉल नंबर हुआ। ठीक है बेटे, अब ये एम्पिरिकल फॉर्मूला आता है, इससे निकल गया सी कितने टू, एच कितने फाइव, एन कितने वन, ओ कितने वन। अब एम्पिरिकल मास कितना दे रखा फिफ्टी नाइन, एन की वैल्यू निकाल लो क्योंकि मोलिकुलर फॉर्मूले में जरूरत पड़ेगी। ऐसे बिल्कुल सेम क्वेश्चन ये है आपका, इसमें भी बिल्कुल कुछ नहीं करना, वे भी ऐसे ही है। परसेंटेज सबकी निकाल के जी, ओ की इसमें जीरो होगी क्योंकि ओ बच नहीं रहा होगा सारा। बिल्कुल वही काम करने के बाद में ये निकाल लिया मोलिकुलर एन की वैल्यू टू निकाल ली, टू की मल्टीप्लाई कर दी तो C two H four C L two आ गया जी। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है इस तरीके के, आप इन्हें अच्छे से समझ के करेंगे जी। एक दो क्वेश्चन आपको मैं करने के लिए दूंगा तो आप जो है उन्हें मुझे करके भी दिखाएंगे, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भेज देंगे जी। ठीक है बेटे, तो आप इसे अच्छे से समझ लो भाई। ये टेबल में ही है, अगर किसी बच्चे के समझ में ना आवे तो कमेंट कर देना या तो, या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर पूछ लेना जी, जरूर, बहुत इंपॉर्टेंट है।